नमस्कार, आप देख रहे हैं news world india, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका GoodMorningIndia की खबरों में। सबसे पहले शुरुआत करेंगे नवरात्र की खबर से। नवरात्रि के आठवें दिन मां महागौरी की पूजा का विधान है। भगवान शिव की प्राप्ति के लिए इन्होंने कठोर पूजा की थी, जिससे इनका शरीर काला पड़ गया था। जब भगवान शिव ने इनको दर्शन दिया तब उनकी कृपा से इनका शरीर अत्यंत गौर हो गया और इनका नाम गौरी हो गया। माना जाता है कि माता सीता ने भगवान राम की प्राप्ति के लिए इन्हीं की पूजा की थी। माँ गौरी श्वेत वर्ण की है और श्वेत रंग में इनका ध्यान करना अत्यंत लाभकारी होता है। विवाह संबंधी तमाम बाधाओं के निवारण में इनकी पूजा अचूक होती है। ज्योतिष में इनका संबंध शुक्र नामक ग्रह से माना जाता है। इस बार माँ गौरी की पूजा 20 अप्रैल यानी आज की जा रही है। पीले वस्त्र धारण करके पूजा आरंभ करें, माँ के सक्षम दीपक जलाएं और उनका ध्यान करें। पूजा में माँ को श्वेत या पीले फूल ही अर्पित करें। उनके बाद इनके मंत्रों का जाप करें। अगर पूजा मध्यरात्रि में की जाए तो इसके परिणाम ज्यादा शुभ हो जाते हैं। माँ की उपासना सफेद वस्त्र धारण करके करें। माँ को सफेद फूल और सफेद मिठाई अर्पित करें। साथ में माँ को इत्र भी अर्पित करें। माता की पूजा से मनचाहा विवाह हो जाता है, साथ ही शुक्र से संबंधित समस्याएं भी हल हो जाती हैं। नवरात्र केवल व्रत और उपवास का पर्व नहीं, ये नारी शक्ति के और कन्याओं के सम्मान का भी पर्व है। इसलिए नवरात्र में कुंवारी कन्याओं को पूजने और भोजन कराने की परंपरा है। हालांकि नवरात्रि में हर दिन कन्याओं के पूजन की परंपरा है, लेकिन अष्टमी और नवमी को अवश्य ही पूजा की जाती है। दो वर्ष से लेकर ग्यारह वर्ष तक की कन्याओं की पूजा का विधान है। अलग अलग उम्र की कन्या देवी के अलग अलग रूप को बताती है। देश में जानलेवा कोरोना वायरस खतरनाक स्तर पर पहुंच गया है। कोरोना की दूसरी लहर ने देश में ऐसा कहर बरपाया है कि कई राज्यों ने अपने यहां लॉकडाउन और नाइट कर्फ्यू लगा दिया है। कई राज्यों में कड़े प्रतिबंध भी लगाए गए हैं। इस बीच देश की राजधानी दिल्ली में कल रात से लॉकडाउन शुरू हो गया है। फिलहाल सिर्फ जरूरी सेवाएं ही जारी है। वहीं दिल्ली मेट्रो ने सोशल डिस्टेंसिंग के लिए कई स्टेशन पर एंट्री गेट बंद कर दिए हैं। कौन कौन से वो स्टेशन हैं वो आपको मैं बता रही हूँ। New Delhi metro station, Chandni Chowk metro station, Kashmiri gate metro station, Rajiv Chowk metro station, MG road metro station. Delhi में सोमवार रात 10 बजे से 26 अप्रैल सुबह 5 बजे तक 6 दिन के लॉकडाउन की घोषणा की गई है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि महामारी के बढ़ते मामलों के कारण ये कदम उठाना आवश्यक हो गया था। केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली में कोरोना वायरस संक्रमण के मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। यहाँ दवाओं, बिस्तर, आईसीयू और ऑक्सीजन की गंभीर कमी है। ऐसे में स्वास्थ्य प्रणाली को ध्वस्त होने से बचाने के लिए लॉकडाउन बहुत जरूरी है। इसके अलावा आप कहाँ कहाँ जा सकते हैं, किस किस चीज़ की अनुमति है वो मैं आपको बता रही हूँ। विवाह समारोह में 50 लोगों को शामिल होने की अनुमति है। अंतिम संस्कार में 20 लोगों को शामिल होने की अनुमति। लॉकडाउन के दौरान आवश्यक सेवाओं की अनुमति होगी। निजी कार्यालय, अन्य प्रतिष्ठान जैसे दुकानें, मॉल, साप्ताहिक बाजार, निर्माण इकाइयां, शैक्षिक और कोचिंग संस्थान, सिनेमा हॉल, रेस्तरां, बार, असेंबली हॉल, ऑडिटोरियम, सार्वजनिक पार्क, खेल परिसर, जिम, स्पा, सैलून और ब्यूटी पार्लर्स बंद रहेंगे।
दिल्ली सरकार और एलजी के बीच हुई बैठक के बाद सोमवार रात 10 बजे से अगले सोमवार 26 अप्रैल सुबह 5 बजे तक दिल्ली में फिर लॉकडाउन लगा गया है। दिल्ली में लगातार कोरोना के रिकॉर्ड मामले दर्ज हो रहे थे, जिसको देखते हुए ये फैसला लिया गया। इसी के साथ ही दिल्ली में लॉकडाउन की मियाद शुरू हो चुकी है, लेकिन इस ऐलान के बाद से ही आनंद विहार कौशाम्बी बस अड्डे से यूपी और बिहार के दूर दराज शहरों के प्रवासी लोग पलायन करने में लगे हुए थे। यहाँ एक बार फिर से 2020 जैसी भीड़ उमड़ पड़ी, जब मार्च में लॉकडाउन के ऐलान के बाद एक बार आनंद विहार रेलवे स्टेशन पर हजारों लोग दिखाई दिए थे। सोमवार को दिन भर आनंद विहार स्टेशन पर ऐसा ही दृश्य देखने को मिला। यहाँ से मजदूर लगातार अपने घरों की ओर जा रहे थे और इंतजार कर रहे थे कि किसी बस के जरिए उन्हें अपने गंतव्य तक पहुंचने को मिल जाए। इसके चलते आनंद विहार और कौशाम्बी बस अड्डे पर भीड़ बढ़ती जा रही थी। मुसाफिरों का कहना था कि कोरोना संक्रमण अनियंत्रित तरीके से बढ़ रहा है, हालात और ज्यादा खराब हुए तो लॉकडाउन की सीमा भी बढ़ाई जा सकती है। ऐसे में उनके लिए परिवार चलाना मुश्किल हो जाएगा, इसलिए वो अब अपने पैतृक स्थान पर जा रहे हैं। इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि ipl 14 के 12वें मुकाबले में चेन्नई सुपर किंग्स ने राजस्थान रॉयल्स को 45 रनों से शिकस्त दी है। सीएसके की इस जीत में स्टार ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा का अहम योगदान रहा। जडेजा ने अहम मौके पर दो विकेट चटकाए और चार कैच भी लपके। रविंद्र जडेजा ने राजस्थान के opener Manan Vohra, Riyan Parag, Chris Morris और जयदेव उनादकट का कैच लिया। इसके अलावा उन्होंने जोस बटलर और शिवम दुबे का विकेट लिया। जडेजा ने दोनों ही बल्लेबाजों को एक ही ओवर में पवेलियन पहुंचा दिया। पारी के बारहवें ओवर में जडेजा ने अपनी टीम को ये दोनों सफलता दिलाई। जडेजा ने कमाल की फील्डिंग भी की। मैदान पर अपना 100 परसेंट देने वाले जडेजा ने इस मैच में भी कमाल की फील्डिंग की। जडेजा ने राजस्थान के बल्लेबाज जयदेव उनादकट का कैच लेने के बाद अलग अंदाज में जश्न भी मनाया। पहले तो उन्होंने चार उंगली दिखाते हुए इशारा किया और फिर कान पर हाथ लगाकर फोन करने का इशारा किया। रविंद्र जडेजा ipl में एक पारी में सबसे ज्यादा कैच लेने के मामले में सचिन तेंदुलकर और डेविड वार्नर जैसे खिलाड़ियों के क्लब में शामिल हो गए हैं। एक पारी में सबसे ज्यादा कैच लेने का record Sachin Tendulkar, Warner, Kallis, Rahul Tewatia, David Miller, Faf du Plessis के नाम है। इस लिस्ट में अब जडेजा भी शुमार हो गए हैं। इन सभी खिलाड़ियों ने एक पारी में सबसे ज्यादा चार कैच लिए हैं। GoodMorningIndia की खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए news world india के साथ।